दो बार एडी आपके यहां भी रेड कर चुकी है अभी वुपेंदर सिंग हुड़ा से पूर्साच के लिए बुलाया है तो किस तरह की करवाई मानते हैं यहां भी दो बार ने तीन बार छापे पड़ चुके हैं एडी और इंकम टेक्स के अपने परदेश में तो नौकरी द दूर रहें किस तरह की देखने क्योंकि फिर जो गुटबाजी पर लगातार बयान देते हैं कि नहीं गुटबाजी नहीं है और फिर इस तरह की जुचा अशोक तवर जी को समय से पहले और समय से जादा मिल गया था फरिदभाद की इत्ति गाउंग विधानसाबा सीट से कॉंग्रेस की टिकट पर जीते पूर विधायक ललित नागार इन दिनों गाउंग गाउंग दोरा कर रहे हैं और न्यौते माट रहे हैं नियोता है जन आकरोश रैली का जादा बात करते हैं उनसे कि क्या होने वाला इस रैली के लिए और किस तरह से लोगों की भीड़ जोटाने में वो कामयाब होंगे दिखे सचिन जी आज हम पूरे तिगाउं विधान सबाचेतर के पिछले पांच छे रोज से हर दस गाउं रोजाना करते हैं दस गावों में जाते हैं रैली का निमंतरन देते हैं लोगों के दुख दर्द सुनते हैं लोगों की समश्याओं को सुनते हैं और लोगों को बताते हैं कि वे आने वाले समय में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आने जा रही है आप कॉंग्रेस पार्टी को मजबूत करो जो सम अजरी वुपेंदर सिंग्ध हुड़ा के नेतरतों में सरकार आई थी उसी तरह से हम दोबारा काम करने का काम करेंगे जोड़ रहे हैं आज आप देख रहे होंगे के गाउं गैल हर गाउं में लोगों में कॉंग्रेस पार्टी के प्रती बहुत उत्सहा है हर आदमी चाहता ह है कि भारतिय जंता पार्टी को चलता करो और कॉंग्रेस पार्टी को जिताओ तो हम देखते हैं कि हर गाउं में जैसे ही हमारा मैसेज खबर जाती है गाउं के लोग काफी मात्रा में इखटे मिलते हैं और सो सो दो दो सो लोग इंतजार करते हैं और हर आदमी एक चाहता है बदलाव चाहता है कि हरियाना प्रदेश में बदलाव हो और कॉंग्रेस पार्टी की लहर आए और हम सब को बता रहे हैं कि हमारे प्रतिपक्स के नेता पूरों मुख्यमंतरी चौदरी भुपेंदर सिंग हुड़ा हमारे मुख्य अतिती के रूप में आ रहे हैं चार फरवर के अंदर जो मैं समझता हूँ कि हमारे छेत्र में हमारे जिले में उत्साहा भरने का काम करेंगे जो सको और बढ़ाने का काम करेंगे अच्छा दो बार एडी आपके इहां भी रेड कर चुकी है अभी भुपेंदर सिंग्ध हुड़ा से पूर्षाच के लिए बुलाया है तो किस तरह की कारवाई मनते हैं जब जब जहां भारतिय जंता पार्टी को ये लगता है कि यहां ये सरकार आने वाली है या ये नेता जीतने वाले हैं या ये भारतिय जंता पार्टी के लिए ये नेता आने वाले समय में कठनाई खड़ी करेंगे तब तब ये एडी का सहारा लेते है पिछले दिनों आप स्थान में चुनाव चल रहा था अशोग गहलोद जी के रिस्तेदारों के यहां बेटे के यहां इडी के चापे पड़ रहे हैं पिछले दिनों आपने देखा होगा च्छतिस गड़ में चुनाव चल रहे थे भुपेस बगेल मुख्यमंतरी जी के वहां पर भी उनके वहां च्छापे चल रहे हैं तो यह इनकी अब एक आम किरिया बन गई है और यह एडी और इंकम टेक्स को आज कल एक हत्यार के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं आप भी भुगत भोगी रहे हैं आपकी चुनाव से हमारे यहां भी दो बार ने तीन बार च्छापे पड़ चुके हैं इडी और इंकम टेक्स के आज चार वर्स हो चुके कुछ भी नहीं मिला पिछले चुनावों के दोरान लाश्ट में चुनाव चल रहा था दो दिन बाद पोलिंग होनी थी मेरे और कोई मेरे दसमारे साथियों के यहां चापे पड़ रहे हैं तो यह लोकतंत्र की हत्या है यह सवीदान के विरुद्ध काम हो रहा है बारतिय जंता पारटी वाले चाहते हैं विपक्स को खतम कर दें विपक्स में कोई नेता ना रहे अगर कोई मेहनत करके और आगे आना चाहता है यह जंता उसको चाहती है तो यह उसके उपर ED का दुर्पयोग करते हैं आज ऐस जैसे ही चौदरी वुपेंदर सिंग हुड़ा के ऊपर पिछले दस वर्ष से केश चला रखा इनोंने कुछ भी नहीं है जैसे जैसे समय नजदीक आ रहा है लोग कह रहे हैं हरियाना पर देश में वुपेंदर हुड़ा की लहर है वुपेंदर हुड़ा चीफ मिनिस्ट्र अपने परदेश में या अपने देश में तो इन पर रोजगार दिया नहीं गया 2014 का अगर इनका हम घोसना पत्र देखते हैं इन्होंने कहा था कि दो करोड साल गयल रोजगार देंगे आज इन्होंने दो करोड रोजगार छोड़ो निकालने का काम किया है इन्होंने कहा थ बेरोजगारों को हम बत्ता देंगे ऐसे ही देंगे जैसे चुनावी घौसना पत्रते जैसे इन्होंने आज तक 15-15 लाख रुपे दिये इसी तरह से इसराइल में नौकरी देंगे अपने परदेश में तो नौकरी देनी सकते विदेश में इनको धोका देने के लिए भेज र स्राइit और जो एसर के गुठ है उनकी रैलियों से दूर रहें किस तरह की देख रहे क्योंकि फिर जो गुठबाजी पर लगातार देते हैं कि नहीं गुठबाजी नहीं है और फिर इस तरह की जो चीजने सामने आती हैं देखिए मुझे नहीं लगती कि कोई गुटवाजी है, सौभाविक है कि हर नेता चाहता है कि मुझे बड़े से बड़ा पद मिले, ओदा मिले, आज हरियाना प्रदेश में लग रहा है कि कॉंग्रेस की सरकार आ रही है, ऐसी स्थिति में हर नेता कोशिस करता है कि मुझे पक बाबरिया जी ने अभी कहा, तो मैंने भी वो वक्तवे पढ़ाता, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो स्पेशली एसार के गुरूप कोई कहा हो, और भी बहुत सारे हैं कि गलत है या इदर दर की एक्टिविटी ने भाग नहीं लेना चाहिए, तो हर नेता अपने अपने तरी उसके बाद टी एम सी में चले गए, फिर उसके बाद आम आदमी पार्टी में गए, उसके बाद अब चर्चा है कि बीजेपी में जा रहे हैं, क्या कहेंगे? अशोक तवर जी को समय से पहले और समय से ज़्यादा मिल गया था, जब वो नौजवान थे, कॉलिज में पढ़ते थे, उनको NSUI का राष्टी अध्यक्स बनाया पार्टी ने, कॉंग्रेस पार्टी ने, जैसे ही पॉलिटिक्स की दहलीज पे उन्होंने पैर रखा तो उनक यूथ कॉंग्रेस का राष्टी अध्यक्स बनाया, कॉंग्रेस पार्टी ने, थोड़ा आगे बढ़े चार कदम तो उनको MP का टिकट दे कर Member of Parliament बनाने का काम किया, AICC Secretary बनाने का काम किया, कॉंग्रेस पार्टी ने, कॉंग्रेस पार्टी ने उनने हरियाणा प्रदेश का अध्यक्स बनाने का काम किया, ये सब को छोटी सी उमर में दे दिया, वो हजम नहीं कर पाए, वो सहन नहीं कर पाए उस सब को, और कॉंग्रेस पार्टी पे को छोड़ कर, वो दुनिया जहान में चले गए, कभी जजबा से सेटिंग कर रहे थे, कभी TMC में चले गए, कभी एक पार्टी बची है, भारतिय जनता पार्टी, जो सम्मान, जो पद, जो प्रतिष्ठा, अशोक तवर को कॉंग्रेस ने दे दी, वो कभी किसी दल में नहीं मिलने वाली, वो चाहे कहीं भी चले जाए, चले फिर से बात करते हैं, आपकी जनना क्रोश चले लिए कि कितने भीड जोटाने में कामयाब होंगे, पंदरा बीस हजार आदमी हम लोग जोटाएंगे, बड़ा मैदान है दसेरा ग्राउंड, और दसेरा ग्राउंड के अंदर, पूरे हमारे छेतर से, हर गाउं से, हर कलोनी से लोग आएंगे, अभी हमारे रैली के 15-18 दिन हैं बाकी, भारी मात्रा में हाजरी होगी, और लोगों में भी उत्सहा है, कुछ हमारे पिरती लोगों में प्यार भी है, कहने के बाव जूस सबाएंगे, और कुछ कॉंग्रेस पार्टी और भुपेंदर सिंग उड़ा के नेतरतव को उदेभान जी के नेतरतव को लोग मान रहे हैं, और भारी संख्या में, काफी भारी संख्या में बीड और लितना कर यह बताने की जड़ी रहे हैं कि चाहे चुनाव अभी हो या नावमबर में निश्चेत रूप से चाहे ये लोकसभा के साथ चुनाव करा ले या सेप्टमबर में चुनाव करा ले हम और हमारी हर्याना प्रदेश की टीम चुनाव के लिए तैयार है आपके एक साथ ही विधायक है नीदर चर्मा जी वो फिर से एक उन्होंने अपने वस्त्रों को लेकर देखिए जब किसी विधायक को मुख्य मंतरी जी गरांट नहीं देंगे या उनके विकासकारिया नहीं कराइंगे तो निश्चित रूप से कोई नो कोई तो रूप अपनाना पड़ेगा मैं भी पिछले दिनों एमेले रहा था विपक्स में मैंने भी हर जनसभा में हर अच्छा है अपनी बात कहने का उन्होंने ये एक तरीका बनाया है पिछले दिनों भी उन्होंने वस्तर उतारे थे फिर वस्तर उतार लिया और कफन पहन लिया है मैं समझता हूं कि मुख्य मंतरी जी को या भारतिय जंता पार्टी की सरकार को पार्टी को ये सोचना चाहि एक विधायक विधायक ही होता है। चाहे वो किसी भी दलका हो। उसे गısıे इत काम करने चाहिए है। बहुत भूँत धन्माज्ट ट max यू यह मंद है। और उन साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरह से नीरच जो उनके साथी विधायक हैं कॉंग्रेस पार्टी से विधायक हैं जिस तरह से वो उन्होंने कफन धारन किया है क्योंकि वो इस बात से नाराज हैं कि उनके इलाके में काम नहीं हो रहे तो ललीत नागर का कहना है कि वो की कारवाई कर दिये हर्याना तक के लिए फरिदाबाद से सचिन गौर्ड